हलो मित्रो आज आपड़े बार जीविग्ण्यान प्रक्राण नंबर पाच एमा काराको ना मुक्त विश्ट्लेशान नियम समझी सु द्विशंकरण प्रयोग पर्थी आ नियम आपड़े समझवानों छे अने द्विशंकरण प्रयोग मां आपने सिखी गाया छे बे लक्षन पाई की पहलु लक्षन अतु बीजिनों आकार अत्वा बीजिनी सपाटी एमा बे अभी व्यक्ति आती पहली अभी व्यक्ति गोड आकार्न बीज़ता आने बीजी अभी व्यक्ति खर्ब चड़ा बीज़ता आ बन्य अभी व्यक्ति पर असर करता जे काराको अथवा जनीनों छे गोड जे बीज छे ए प्रभावी छे लेना माटे कैपिटल आर संग्नियानों उप्योग करेलो अने खर्ब चड़ा बीज ए प्रच्छन छे लेना माटे स्मॉल आर संग्निया वप्राई एज दिते बीजु लक्षान अतु बीजुनों रंग एमा बे अभी व्यक्ति आती पीडा रंग ना बीच अने लिला रंग ना बीच अने एना पर असर करता काराको अथ्वा जनीनों अता पीडा बीच प्रभावी छे लेटा माटे कैपिटल वाई संग्नियानों उप्योग करेलो लिला बीच प्रच्छन छे लेना माटे स्मॉल वाई संग्नियानों उप्योग करेलो अने एनुवी वच्चे द्वी संकरण प्रयोग करीने आपड़े पित्रू करता भिन लक्षण दरावती संतती पन प्राप्त करेले तो अना पर्थी मुक्त विश्टलेश्ण नो नियम छे के जहरे कोई संकरण मा लक्षणों नी बे जोड साथे आवे छे तो जहरे कोई संकरण मा लक्षणों नी बे जोड साथे आवे तिहारे कोई एक जोड नुँ लक्षण बीजी जोड ना लक्षण थी स्वतंत्र रीते विश्टलेश्ण पामे छे अने कारक औरना मिक मुक्त विश्टलेश्ण नो नियम के वाई जो स्वतंत्र विश्टलेश्ण न थतु होई तो गोड अने पीडा बीज माती मात्र गोड अने पीडा बीज जज सर जाई अने पीडा बीज पनावी जाई छे अने पीडा बीज दरावता संतती पन जोगा मरे छे अने अपने जराग जुदी रिती लेए अपने आ लक्षण ने तो यहां कोई एक लक्षण नी अभिव्यक्ति पर असर करता जनीनोनू विश्टलेशन अन्य कोई लक्षण नी अभिव्यक्ति पर असर करता जनीनोना विश्टलेशन थी मुक्त रिते थाई छे अने कारकोना मुक्त विश्टलेशन नी अभिव्यक्ति पर असर करता जनीनोना विश्टलेशन थी मुक्त रिते थाई छे अने कारकोना मुक्त विश्टलेशन नीयम कहे छे आ नीयम समझवामा आम थोड़ोक याद राखवामा अगरो पड़े छे परन्तु आ द्वी संकरन प्रयोग माझे आपने लक्षण अभिव्यक्ति न असर करता कारको लहीगे एना पर थी अवे समझजीए तो आपड़ी व्याख्या मुझे जब कोई एक लक्षण एनी अभिव्यक्ति अने एना पर असर करता जनीनों अत्वा कारको एनों विश्टलेशन बीजा लक्षण नी अभिव्यक्ति पर असर करता जनीनों विश्टलेशन एना थी मुख्तरी देथाई बीजा कोई लक्षण नी अभिव्यक्तियों पर असर करता जनीनों ना विश्लेशन थी मुक्तरी ते थाई छी आने कारवकों ना मुक्त विश्लेशन नो नियम कहे छे तो आपने जोगे आर अने आर नो विश्लेशन वाई अने वाई ना विश्लेशन थी मुक्तरी ते थाई फर ये कोला समझी लेए हैा diagnosis、、, कोई एक लक्षणनी अभी व्यक्तियो पर असर करता जनीओ 아णिस बिजा लक्षणनी अभी व्यक्तियो पर करता जनी नो एना विच्छलेशन थी मुक्त रिते थाई चे,णिं कारकोन बुबhon नियम कहे छे दारी ते एक मार्क मा कारकोना मुक्त विश्णेश्ण नियम पूछी सकाई छी यां कारी ते मेंडल एना कारियों खोब सफर थाई ला था छता पन लगभग ओगनी सोने साल सुधी मेंडल ना जे कारियों छे ए अजान रही ला था तहीं आपने एना वी से जोई अवे के मेंडल ए पोता नुझे कारियों करेलों छे अड़र सोने पांसट मा अने प्रकासित करेलों तेम छता ओगनी सोनी साल सुधी मा एमनों कारियों कैम अजान रही तेना माटे ना केटलाक चोक्कस कारणों छे अने बे मार्क मा पूछाई तो एना माटे नूप पहलू कारण छे संचार व्यवहार ते वखते सरण नहोतों संचार व्यवहार एला आजे आपने कोई पणक सारू कारियों करिये पहली वखत करिये और आपना खुब दूर रेता कोई सबंदीनेनी जान करवी होई दाकला तरी के आपने भारत मा रही आपने अमेरिका मारेता आपना कोई नजीक ना सबंदीने नी जान करवी छे आपने फवन ठे एक मिनीट करता पड़ों समयमा ए सबंदी понे अटला दूर शुदती जान करी सके ला ने पहलो मुद्धों तो ते वखते संचार, विवहार, सरण नोतो बीजो अपने लिए तेना लक्षणों नी अभीव्यक्तीनु नियंत्रन करता कारको अंगे न विचारो तेना समकाली नोय ते वखते स्वीकारिया नोता तो आपने जुई कैं मेंडेले कैयू छे कोई पन लक्षण माटे कारको जवापदार छे पने कारको नी कोई भावतिक साबीती आई आपने जुई सीक्का कारको नी हाजरी बावत माँ कोई भावतिक साबीती पन ते आपी सक्क्या नोता तो अभिव्यक्तिनु नियंत्रां करता कारक अंगोना विचारो तेना समकाली नोए तेवक खते स्विकारिया नोता तीजो अपने जोईग्या कारकोनी हाजरी वापते कोई भावतिक साबीती आपी सक्यानोता कोशरस्मा आ कारकोना स्थान एना विशेपन यमने जानकारी नोतिक भईय कारको कोश्मा क्या आवेला छे ए उप्रांत ते वखाते अमने आकडा की यह प्रुथक करण करीने वणन करवानो नव अभिगम अपनावेलो आ अभिगम ते वखाते सम्पून नव हतो आ अभिगम ये पाण वीजा वैग्नानी कोई स्विकारेलो नही तो अवा कितला काराणो सर्प मेंडल नुजे कारिय छे लगबग उगनिश्वनी साल सुधी मा अजान रहेलो त्यार बाद उगनिश्वनी साल मा कितलाक वैगनानी कोई फरीति आवा प्रयोगों करेया अनि आ वखते सुख्ष्मदशक यंत्रनी सोध थाई चुकी हती कोस विभाजन विशेनी माहेती मडी चुकेली हती त्यार जे वार्षागमन कहुँ छे एनी साथे रंगशुत्र संकड़ाईला छे एले आ जे रंगशुत्र आधारीत वार्षागमन ए पुगनिश्वनी साल मा यूगो दव्रीस काल कॉरेंस अनि शेर्माक आ वैजना निकोए व्यक्तिगत रिते मेंडलना लक्षणों ना वार्षा नामो छे एने फरिती संसोधित करेया अने ते वकते आरीते मेंडलनों कारिय पून्ह संसोधित थयो आ वकते माइक्रोसकोप एनी पनसोध थयी माइक्रोसकोपी मापन विकास थयो कोश्विभाजन आ प्रक्रियानी अंगीनी पन सुक्ष्मदश्यक मा महीती मड़ी अने अर्धीकरणनी प्रक्रियाने ध्यान पूरक अवलोकन करवा मापन ये सफड रहया कारीते सटन अने बोवेरिये नामना वैग्नानी कोई 1922 साल मा मेंडलना तारणों प्रथम निद्धेसित करवा माव्या तेमने एवो वाद रजू करयो के सजीवों मा रंगसुत्रो अथ्वा कारको अथ्वा जनीनो एना पाया रूप छे आ वार्सो नकी करे छे आ वाद ने आनुवं सिक्तानो रंगसुत्र वाद कहे छे आने ए पर नकी करवा माव्यू छे के जननकोष ना निर्मान वखते रंगसुत्रो अलग पड़े छे तो या कोष विभाजन एनो जैर अभ्यास करे त्यार आपने आगण पन जोई गया छे कि रंगसुत्रो जैरे कोष विभाजन थाई छे जननकोष नुन निर्मान थाई छे त्यार अर्धी करण निक रिया थाई छे अने आ अर्धीकर निक रिया थाई छे त्यारे जोड मा आवेला रंग सुत्रों साथे नरेता एक एक जनन कोश्मा वेचाई जाई छे एक जनन कोश्मा एका जा रंग सुत्र होई छे एड़ आपड़े कही सके के एकी संख्या मा दाखला तरीके मानवी नियंदर 46 रंग सुत्रों जे 23 जोड मा गोटवाई लाचे तो 23 से 23 जोड मा रवलेला रंग सुत्रों जनन कोश्मा साथे उतरी आउता नथी दर एक जोड पई कि एक एक रंग सुत्र एक एक जनन कोस मा वेंचाई छे एले जनन कोसो रंग सुत्र संख्या बाबत मा एक किया बनी जाई छे जो इसे गर्दी करण द्वारा चाई छे जर आओ एक किया सुक्रकोस और एक किया अंड कोस रचाई छे अवे आवा एक किये सुक्रकोस अने एक किये अंडकोस साथे फलन नीक रियादन्यान जोड़ाई चे अने त्यारे फलितान अत्वा जाइगोट नू निर्मान थाई छे अने जाइगोट मा परिती रंगशुत्र संख्या द्वीकिय बनी जाई छे तुआ रिते रंकसुत्रों नू अभ्यास करेवो जनन कोसु नू निर्मान थाए तैरे रंकसुत्रानी व्हेंचनी थाई छे अने जोड मा आवेला रंकसुत्रों एक एक जनन कोस मा व्हेंचई जाई छे अने फलन दर्मियान आ रंगसुत्रों पाछा जोड मा गोठवाई छे आ माहिती मड़े तेरे सटन ने कोस केंद्र मा रहेला रंगसुत्रों नी आ जे वर्तनुक छे एने मेंडले संक जे कलपेला कारको एने कारिय वर्तनुक वच्चे नी समानताओ निदिस करी उसे शटन नाम लवैगनाने के क्यों युँगे रंगसुत्रणु जे वर्तन छे एमेंडले कलपेला कारको ना वर्तना मरतु आओतू होइचे द्ध्याने का युँखे आपने जो हईयाती हैicate हम रंगसुत्रों फ़टीमा होईचे तो मेंडले कलपेला जे कारको छे एपन जोडी मा होई छे दरेक जननकोस जोडी पैकी ना जनीनों माथी एकज जनीन धरावे छे तेविज रिते जननकोस मा रंगसुत्र नी जोडी पैकी नू पन एकज रंगसुत्र होई छे मेंडले कारको ना मुक्त विश्लेशन नियम पन रंगसुत्र ना पाया ना धारित आनुम उसीकता द्वारा समझावी सकाई छे यहां सजीवनी दरेख जाती चक्क संक्या मा रंगसुत्र दरावेचै पड़ मेंडलला संकलपीत एकमो एककौका उरा रंगसुत्र्वेकीं न ननियम नोता आनुम उसथयों स्माओर विश्ल लेकारी भजुड्वार क सटन बोवरी नामना वाईजनानी के कारको अत्वा जनीनो एना वर्तर ने रंग सुत्र साथे सरखायों, आरीते सटन ने कहिए छे के रंग सुत्र विष्ट्रेशननी जानकारीने मेंडली सिदान सत जुडीने वार्षागमान रंग सुत्र बाद नकी करयों अने थोमस हंट मॉर्गन ने त्यार बाद ड्रोसोफिला फोर्माखी पर प्रवेगों करीने अनुवसिक्तानो नियमू रंगसुत्र आधारीच छे समझावू। त्यार बाद मॉर्गन ने आ प्रवेगों करे राचे अने मॉर्गन पोताना प्रवेग माटे ड्रोसोफिला फोर्माखी पर प्रवेगों करे राचे। आने ए फर माखी आती ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर। तो ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर प्रकारिये करें तो यहां प्रस्त पुछाई थे कि मोर्गने पोताना प्रयोग माटे फड माखी ड्रोसोफिला नी पसंद्गी सा माटे करें अने बे मार्क माँ ए प्रस्त पुछाई थे कि मोर्गने पोताना प्रयोग माटे ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर नी पसंद्गी सा माटे करें तरना माटे ने किटलाक जोक कस कारणों छे आ कारणों पई कि पहलू कारण आपने जोए कि आज फड माखी छे कदमा नानी छे औने प्रयोग साडा माँ सरण सांस्टलेशित मध्यम माँ एने उचेरी सकाई छी प्रयोग साडा माँ सांस्टलेशित मध्यम माँ सरण ताथी एनो उचेर करी सकाई छी बीजो आपने जोए ते पोतानु जीवन चक्र बे अठवारी आमा पूर्ण करे छे एले खुब अल्प समय माँ एनी बीजी पेडी सरण ताथी प्राप्त थाई जाई छे अने आजे विधान छे ए साचा खोटा विधान माँ पन आगड़ना प्रस्ण पत्र माँ पुछाई गयुँछे के ड्रोसो फिला पोतानु जीवन चक्र आम 15 दिवस, 22, 24, 25 दिवस, एने बदे 21, 28 दिवस, एवु आपीने साचा खोटा विधान आप्वा माँए छे तो यहाँ यादा आखोनुचे के ड्रोसो फिला पोतानु जीवन चकर बेट वारिया माँ, को एक बुख माँ 15 दिवस आपेलुआ, एले 15 दिवस माँ पुरू करे छे बीजो अपने लिए, के एवा सजीवनी पसंगी करवी पड़े, के जिमा वीपूल संततियों प्राप्त थती होई, जे थी लक्षणों कितला व्यक्त थाई छे, जानकारी मेर भी सकाई, तो यहाँ एक अज मैथोन थी, माखियों नी वीपूल संतति उत्पन थाई छे, ले गणमदा सजीवनी लक्षण सरण ताथी जोई सकाई छे, यहाँ लिंग बेद स्पास्ट हातो, नर अने मादानी सरण ताथी ओड़क थाई सकती हाती, अने पाचमों अपने लिए, तो तेव माँ आनुवाँ सिक्ता यहाँ विविदताओं अनेक प्रकार्नी हाती, अने आ विविदताओं सुख्ष्मद्रशक यंत्रण ना लो पावर माँ पन जोई सकाई तेवी हाती, तो अवा किटला कारण सर मेंडले पोताना प्रयोग माटे ड्रोसफ पिला फड माखी नी पसंगी करी हाती, परी जोईले यहाँ प्रयोग सड़ा माँ सरण संस्लेशित मध्यम एने सरण ताती उछेरी सकाती हाती, बीजु लक्षन चे ते पोतारू जीवन चक्र बे अठवालियामा पूर्ण करे छे, त्री जो तेमा एकज मैथों थी माकियोंनी विपूल संतती उत्पन थाई छे, तेमा लिंग बेद स्पास्ट हातो एटके नर मादानी ओड़क सरण ताती थाई सकती हाती, अने साथे तेमा आनुमसिक जे विविदताओ छे एना अनेक प्रकार हाता, अने सुक्स्मदर्षक न यंत्राणा लो पावर मापने जोई सकाता हाता, तवा कितला कारण सर या मोर्गने उताना प्रयोग माटे ड्रसो फिला फॉल माखे नी पसंगी क तरी हती, ठेंक यू